हेलो फ्रेंड्स, आज हम देखेंगे कि बैटल अफ मनी गेम को खेला कैसे जाता है बैटल अफ मनी गेम एक इन्वेस्ट्मेंट गेम है जिसमें कई तरीके के इन्वेस्ट्मेंट दिखाये जाते हैं जैसे गोल, शेर्स, बिसनेस और रिस्कार्ट आपको इस गेम में एक में बोर्ड मिलेगा, 9 ग्रीन और रेड कार्ट मिलेंगे, 12 बिसनेस कार्ट मिलेंगे, 16 रिस्कार्ट, एक सैंड टाइमर यानि आर ग्लास, 4 टोकन, 2 डाइस, मनी नोट्स, गोल्ड, शेर सर्टिफिकेट और एक गेम की शीट मिलेगी जिसमें नंबर्स दिये रहते हैं, इस गेम का अबजेक्ट ही है कि चीजों को खरी दिये, बेचिये, प्रॉफिट कलेक करिये और सामने वाले को बैंकर्प करिये, जो प्लेयर आखरी तक रहता है, वही इस गेम को जीतता है, गेम की शुरुआत में हर प्लेयर को 27,000 कैश, एक रिफूजल कार एक प्लेयर कार्ट, एक बैंकलोन कार्ट और एक टोकन चूज़ करने को दिया जाएगा, सबी प्लेयर अपनी टोकन को स्टार्ट ऑप्शन पर रखेंगे और सब प्लेयर बारे बारी करके इन डैसे को फेकेगा, जिसका हाइस नमबर आता है, इस गेम की शुरुआत को वही करेगा, स्टार्ट करने से पहले एक बात को ध्यान रखेंगे, जब गेम स्टार्ट होगा तो ये टाइमर भी आन हो जाए, और प्लेयर डाइस टाइस फेकेंगे, जिसे तीन उचार आया, वन, टू, ट्री, फो, जो डाइस वैल्यू में आएगा, उतने स्टेप्स वह आग करेंगे, जब इस आर ग्लास की सैंट फिनिश हो जाती है, तो कोई भी एक प्लेयर इस ग्रीन कार्ट की गट्डी से सबसे उपर वाला कार्ट उठाएगा, उसको पल्टेगा, और जो इन्फरमेशन लिखी है, वो सभी प्लेयर्स को फॉलो करनी होती है, फॉलो करने के इसको वापस गट्डी में रख दिया जाता है, कुछ इस तरीके से, और इस आर ग्लास को दुबारा स्टार्ट कर देंगे, और प्लेयर्स दुबारा टाइस फेक की आगे बढ़ेंगे, जब ये आर ग्लास फिर से फिनिश होगा, तो प्लेयर्स वही प्रोसेस फॉलो करेंगे, कार्ट को खोलेंगे, पढ़ेंगे और उसे गड़ी के नीचे रख देंगे, अगर किसी ग्रीन कार्ट पे ये लिक आजाए, स्टार्ट रेड कार्ट, इसका मतलब है, कि अगली टर्न में जब आर ग्लास फिनिश होगा, तो ग्रीन कार्ट की बजाये, रेड खोला जाएगा प्लेयर्स इस गेम में गोल और शेर्स भी खरी सकते हैं जब वो किसी बाई आप्शन पे गिरते हैं वो दोनों चीज़ें एक साथ खरी सकते हैं या फिर दोनों एके करके भी खरी सकते हैं इस गेम के अंदर दो मीटर्स बने हुए गोल मीटर और शेर मीटर य इस समय प्राइस 3000 चल रहा है, इनकी प्राइस जो है वो ग्रीन और रेड कार्ट से ही चेंज होते हैं, प्लेयर्स गोल और शेज को उसी रेट पे सेल करेंगे, जो रेट इन मीटर्स पे दिखे लिखे हुए हैं, इन मीटर्स पे जो रेट दिखा होता है, वो पर वन लॉट का रेट होता है, और प्लेयर्स एक बार में तीन लॉट की खरीच सकते हैं, इग्जाम्पल अगर वो इस माल लीजे इस बाई आप्शन पे गिरे, उन्होंने तीन लॉट ये खरीदा, अगर उन्हें तीन लॉट से जादा खरीदना है, तो उन्हें दो बार बार बाई पर गिरने पे कमपल सरी नहीं है, कि आपको गोल और शेस को खरीदना ही खरीदना है, आपको इस गेम में एक गेम शीट दी गई जिस पे बहुत सारे नमबर लगे हुए हैं, आपको इन नमबर को निकाल के और इन नमबर को यहां प्लेस करना है, ताकि ये रेट उपर देगा और उसमें लिखा हो रहता है decrease gold by 400 and increase shares by 400 तो shares के भाव को 300 से बढ़ाके यह हो जाएगा 3400 और यहां 3000 है और यह 400 रुपए से गिर गया है तो यह rate हो जाएगा आपका 2600 यानि यह 6 और यह तो इन numbers की मदद से आप rates को उपर नीचे कर सकते हैं यह सभी business cards auction पे होते हैं यानि की निलामी जैसे ही कोई player किसी business card पे land करता है उसी time पे इसकी निलामी start हो जाती है auction जो है वो base price से start रहेगा यह base price इसी board पे ही लिखा रहता है जो भी निलामी लगेगी वो 100 के multiples पे ही लगेगी जैसे इसकी लगेगी 2100, 2200 और 2300 जो ख्राड़ी सबसे ज़्यादा बोई लगाता है वो card उसको मिल जाता है अगर किसी player को bidding लगाने का मन नहीं है तो वो simple out बोल सकता है और bidding लगाना compulsory नहीं है business card को खरीदने का फायदा यह होता है कि आप उससे profit collect कर सकते हैं सामने वाले player से वो कैसे होता है इसको देखते हैं मान लिजे आपने garment auction को खरीदा हुआ है जैसी आप इसको खरीद लेते हैं तो आप इसके पीछे देख सकते हैं कि आप 200 rupees profit collect कर सकते हैं यह profit आप तब collect करेंगे जब सामने वाला कोई भी player start option पे land करता है या इसको cross करता है आप उन सभी business cards के profit को collect करेंगे जो आपने खरीदे हुए हैं अगर आपने एक से ज़ादा business cards खरीदे हुए हैं तो आप दोरो या तीन को profits को जोड़ेंगे और सामने वाले से उसी time पे collect करेंगे जब वो start option पे land कर रहा है या उसे cross कर रहा है अगर आपको business card को बेचना है तो या तो आप player से trade कर सकते हैं या फिर bank को बेच सकते हैं अगर bank को बेचेंगे तो bank आपको सिर्फ base price ही देगा अब हम बात करेंगे risk cards के बारे में risk cards compulsory cards होते हैं और ये green या red card के तू ही खुलते हैं और ये किसी specific player के नाम पर ही खुलते हैं और जिसके नाम पर ये खुलते हैं उस player को इसे खरीदना जरूरी होता है total 4 risk cards एक particular player के नाम पर खुलेंगे और हर player और हर risk card की cost 10,000 रुपीज होती है यानि total 40,000 रुपीज के risk cards players को खरीदने होते हैं अब हम बात करेंगे risk card के back side के बारे में जैसे कि यहाँ पर हमने देखा कि यह इसका price लिखा हुआ 10,000 किस player के नाम पर खुला हुआ है player 1 के नाम पर खुला हुआ है यह आप यहाँ देख सकते हैं अच्छा risk cards के फायदे क्या होते हैं कि अगर आप risk card खरीद लेते हैं तो आप सामने वाले से profit कलेक कर सकते हैं वो कैसे अगर आपने एक risk card खरीदा हुआ है तो आप 500 रुपीज कलेक करेंगे टोटल दो खरीदा है तो आप 1000 कलेक करते हैं टोटल प्रॉफिट अगर आपने अपने ही नाम के तीन खरीद लिए तो 2000 और अगर चारों खरीद लिए तो 4000 आप टोटल प्रॉफिट कलेक करेंगे यह प्रॉफिट आप वैसे ही कलेक करेंगे जैसे आप बिजनेस कार्ट में कलेक करते दें जब सामने वाला स्टार्ट आप्शन पे या उसे क्रॉस करता है रिस कार्ट को जो रिसेल वैल्यू वो से 1000 और इसे सिफ बैंक को बेचा जा सकता है किसी भी प्लेयर के साथ ट्रेट नहीं करा जा सकता है अब हम रिफ्यूजल कार्ट के बारे में बात करेंगे हर प्लेयर को एक रिस कार्ट मिलता है जिसे वो तब यूज़ कर सकता है जब उसे कोई एक रिस कार्ट नहीं खरीदना हो ध्यान रहे प्लेयर इसे एक ही बाल यूज़ कर सकते हैं और इसके यूज़ करने पे जो रिस कार्ट खुला था उनके नाम पे वो वापस गड़ी में चला जाता है और बैंक को वापस इफिसल कार्ट दे दिया जाता है अब हम बात करेंगे बैंक लोन के बारे में हर प्लेयर को एक बैंक लोन मिलता है 6000 का जो उसे वो कभी भी यूज़ कर सकता है इस लोन की रीपेमेंट 8000 होती है और इसे उसे चार इंस्टाल्मेंट में पे करना होता है 2000 इच जब भी कोई प्लेयर इस बैंक लोन को लेता है तो बैंक उसे 6000 रुपीज कैश देता है और साथ में इंट्रेस्ट ड्यू के चार कार्ट देता है 2000 इच के अगर किसी green और red card में ये लिखके आजाए interest due word लिखके आजाए तो इसका मतलब है जिन जिन प्लेयर्स ने loan लिया हुआ है उन्हें अपनी एक किस चुकाने का time आ गया है और उन्हें immediately 2000 रुपीज और interest due का एक card bank को वापस करना होता है जैसे मान लिजिए ये hour glass over हुआ और मैंने ये green card उठाया और इसके पीछे लिखा हुआ है interest due इस मील जिसने लोगोंने loan लिया है वोने immediately 2000 रुपीज और एक interest due card bank को देना होगा अगर वो नहीं देते हैं तो उसी समय bankrupt हो जाएंगे इस वारे में अगर किसी player का token इस option पर आके गिरता है तो वो कुछ surprise पैसे earn कर सकता है यहाँ पे player एक number सोचेगा सबको बताएगा और फिर dice को फेकता है अगर वही number आ गया तो वो bank से उस number का 200 times collect करेगा अगर किसी player का token इस safe house option पर गिरता है इस option का मतलब है कि आप एक chance के लिए इस house पर रुख सकते हो और आपको आगे बढ़ने की कोई ज़रूरत नहीं है अगर किसी player का token इस option पर गिरता है जो है throw the dice and move ahead तो आप बस dice फेकेंगे जितना number आता है अब उतने steps आगे चले जाते हैं और अगर आप किसी इस option पर गिरते है throw the dice and move back तो आप dice फेकेंगे और उतने steps पीछे आ जाते हैं अगर किसी player का token stop until you roll even पर आता है it means कि आप तभी आगे बढ़ सकते हैं जब तक आपके dice का total even number नहीं होता है हाई everyone उमीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छे समझ में होगा इनी case हम आपको problem है तो game के back में एक helpline number दिया हुए आप उसे call कर सकते हैं और हमारे अब कुछ और भी titles हैं जिससे की first product है हमारा model जिसमें कि हम blindfold होके words बनाते हैं एक और interesting game है उसके बाद एक unscrampled जिसमें हम word को break करते हैं कैसे बड़े से word को कितने सारे छोटे words में हम break कर सकते हैं और एक हमारा आपता है main guest tenant और landlord के ऊपर ये product है आप जरूर इने try करेगे बहुत ही exciting game